Class 5th Lesson 2 The Bites Pison आज हम इसकी जो ग्लॉसरी है वो पढ़ेंगे यानि की बर्ड्स मीनिंग तो ये है हमारी Chapter 2 The Bites Pison की ग्लॉसरी सबसे पहला वर्ड दिया है पेट्टी पेट्टी मीन्स क्या होता है? Small and Unimportant यानि की तुक्छ यानि छोटा या गेर जरूरी ठीक है सेकेंड बर्ड है डियर डियर मीन्स क्या होता है तो बी ब्रेव एनफ टू डू सम्थिंग मीन्स साहत्स या हिम्मत ठीक है इसके बाद नेक्ट बर्ड है होटी होटी मीन्स क्या होता है behaving in an unfriendly way मतलब बिना किसी दोस्ताने की जो behave करता है यानि की घमंडी टाइब के जो लोग होती है उन्हें होटी बोलते हैं फिर है क्या है? dawn dawn means the time of day when light first appears ठीक है तो इसको बोलते हैं भोर, भोर भी बोलते हैं सुबय जो होती है ना सुबय का सबसे पहला दिन का जो सबसे ऐसा ओजाला टाइप का होने लगता है ऐसा जो समय होता है जब राच डहल जाती है ओजाला टाइप का होने लगता है उसे dawn गोलते हैं ठीक है फिर अगला है m-o-a-n moon moon means bilap a long deep sound चिल्ला चिल्ला के रुना उसको क्या बोलते हैं कराहना भी बोलते हैं bilap बोलते हैं ठीक है फिर है wicked wicked means क्या होता है morally bad यानि कि दुष्ट या फिर बुरा वेक्ति जो चरित से अच्छा ना हो उसको बोलते हैं wicked अगला concern concern है फिर next bird concern means क्या होता है care for something यानि कि चिंता करना ठीक है अगला word है boast boast क्या होता है to talk with too much pride यानि कि अपने आपको जूठा गर्ब महसूस करना या धीन मारना ठीक है उसको बोलते हैं फिर next सबसे last जो बर्ड है वो है unconscious unconscious means क्या होता है inner state like sleep because of an injury यानि कि चोट लगने के बाद क्या होता है चोट लगने के कारण जो फिर सो जाते हैं न या अचीत आवस्ता में महुच जाते हैं उसको unconscious बोलते हैं या अचीत भी बोलते हैं या बेहो सो जाना ये भी बोला जाता है ठीक है बच्चो ये थी हमारी lesson two की glossary यानि word meaning ठीक है बच्चो नेक्ट वीडियो में मिलेंगे फिर नेक्ट और